बड़े बड़े सेट्स, लाजवाब कॉस्ट्यूम, शानदार गहने, बेहतरीन म्यूजिक और उम्दा कोरियोग्राफी, प्लस थोड़े यादगार डायलॉग्स, ये सारे एलिमेंट्स मिलाकर बनाते हैं एक typical Sanjay Leela Bhansali film. Hello friends, Cinevanshi के नए एपिसोड में मैं अभिरव शेट्टी आप सबका वेलकम करता हूँ। करीब 28 साल से अपनी बेहतरीन फिल्मों से दर्शकों का दिल लुभाने वाले संजय लीला भंसाली ने अपनी फिल्म मेकिंग करियर में न जाने कितनी सारी आइकॉनिक फिल्में दी, जिनको आने वाले कई सालों तक याद किया जाएगा। आज के एपिसोड में मैं एज ए संजय लीला भंसाली के फ़ैन के तौर पर उनकी टॉप टेन फिल्मों को रैंक करूंगा, strictly as a fan and as a cinephile. मगर ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ मेरे चैनल Cinevanshi को सब्सक्राइब करना ना भूलिए to get more interesting content in future. Let's start the video. William Shakespeare की क्लासिक रोमियो और जूलियट को गुजरात की पृष्ठभूमि पर सेट ये फिल्म मेरी संजय सर की लीस्ट फेवरेट फिल्मों की लिस्ट में आती है। इसके पीछे की वजह दो है, क्योंकि एक तो फिल्म का सेकंड हाफ थोड़ा सा मेस्ड अप है, फिल्म के कुछ कुछ सीन्स काफ़ी थोड़े से ओवर ड्रामेटिक हो जाते हैं। रामलीला इसीलिए चली क्योंकि इस फिल्म का संगीत काफ़ी अच्छा था, फिल्म के सेट्स काफ़ी ग्रैंड थे, just like a typical Sanjay Leela Bhansali film. और दूसरा की फिल्म का बेहतरीन कैमरा वर्क। बॉलीवुड का स्टैंडर्ड जॉनर, दो फैमिलीज़ के बीच की दुश्मनी और उनके बच्चों के बीच की मोहब्बत की, ये ये कॉन्सेप्ट बॉलीवुड में पता नहीं कितने ही सालों से चला आ रहा है। इसीलिए रामलीला मेरे लिए संजय सर की सबसे लीस्ट फेवरेट फिल्मों में से एक है, इसीलिए ये फिल्म को मैंने टेंथ स्पॉट पे रखा हुआ है। एक बेजुबान कपल की बेटी जिसे म्यूज़िक का बेहद शौक है और वो सपना देखती है इंडिया की नंबर वन सिंगर बनने की, और वो किस तरह से इसमें कामयाब होती है, इसी कहानी के इर्द गिर्द बुनी गई है फिल्म खामोशी द म्यूज़िकल। ये संजय लीला भंसाली की एज अ डायरेक्टर पहली फिल्म थी और मानना पड़ेगा कि उन्होंने अपने संगीत और दिल को छू लेने वाली कहानी से ये बता दिया कि वो बॉलीवुड में अपनी अलग जगह बनाने के लिए आए हैं और इसमें वो बेहद ही कामयाब हुए हैं। मैं कास्टिंग की दाद देता हूँ। नाना पाटेकर जो अपनी बेहतरीन डायलॉग डिलीवरी के लिए फेमस है, उन्होंने इस फिल्म में एक गूंगे आदमी का किरदार निभाया। सलमान खान का कैरेक्टर इस फिल्म में एक मेंटोर की तरह होता है मनीषा के लिए, एकदम full of life, easy going, you know, एक टिपिकल ग्रीन फ्लैग कैरेक्टर था। Manisha Koirala, well, she was at the top of her game in 90s and this film is one of her best works.
एक जादूगर जो अपने करियर की शिखर पर रहता है, मगर उसकी किस्मत तब करवट ले लेती है जब उसके साथ एक एक्सीडेंट होता है। की ज़िंदगी व्हील चेयर पर सिमट कर रह जाती है। उसकी देखभाल करने आती है एक नर्स, जिसे आगे चलकर उसे प्यार हो जाता है। वो जादूगर सभी को तब चौंका देता है जब वो अदालत पर अपनी मर्सी किलिंग की पिटीशन फ़ाइल करता है। उसने ऐसा क्यों किया, इसी की स्टोरी है फिल्म गुजारिश। खामोशी द म्यूजिकल के बाद इस फिल्म की कहानी भी गोवा पर बेस्ड थी। इसी फिल्म से संजय लीला भंसाली ने म्यूजिक डायरेक्शन की फील्ड में भी अपना कदम रखा और कहना पड़ेगा कि उन्होंने अच्छा जॉब किया। वक्त के साथ साथ ये फिल्म को कल्ट क्लासेस या टाइमलेस क्लासेस का स्टेटस मिला है। ओवरऑल गुजारिश एक एवरेज वन टाइम वॉच है। मैं ग्रेट तो नहीं कह सकता बट ठीक है, गुड फिल्म। नंबर सेवन पर है फिल्म सावरिया। खैर, ये प्लेसमेंट कुछ लोगों को काफ़ी अजीब लग सकता है, क्योंकि फिल्म हिस्टोरियंस के हिसाब से गुजारिश सावरिया से भी बेटर फिल्म थी, मगर मेरी नज़रों में सावरिया इसलिए बेस्ट है क्योंकि इस फिल्म के गाने जो आज भी उतने ही एवरग्रीन हैं। ऑनेस्टली कहूँ तो जब से तेरे नैना मेरे कॉलर ट्यून थे 2010 से 2012 तक। ऑल्सो इस फिल्म में रणबीर और सोनम की केमिस्ट्री देखने लायक थी। They both look so beautiful on screen. ऊपर से सावरिया में the Raj Kapoor influence clearly दिखाई दे रहा है, जैसे कि रोमांटिक सीन्स में, प्लस रणबीर कपूर के कैरेक्टर का नाम है रणबीर राज। राज कपूर का रियल नाम भी रणबीर राज है। प्लस जिस बार में रणबीर कपूर गाना गाता है उस बार का नाम है आर के बार। इन शॉर्ट, सावरिया संजय लीला भंसाली की श्रद्धांजलि थी राज कपूर ब्रांड ऑफ सिनेमा को, मगर कहानी काफ़ी खिंच गई थी। नंबर छः पर मैंने बाजीराव मस्तानी को रखा है। मराठा साम्राज्य के वीर योद्धा बाजीराव को बॉलीवुड या आशिक बनाने की बात मुझे थोड़ी सी अकड़ गई। No doubt Ranveer Singh, Deepika Padukone, Priyanka Chopra Jonas और संजय लीला भंसाली ने मिलकर इस फिल्म को यादगार बनाया, मगर over the years I feel Bajirao Mastani is nothing but a glorified extra marital affair. Bajirao Mastani के म्यूजिक एल्बम में अगर मेरा सबसे पसंदीदा सॉन्ग अगर आप पूछोगे तो मैं नो डाउट पिंगा को चूज़ करूँगा। मतलब क्या कोरियोग्राफी, क्या म्यूज़िक, मतलब ये गाना इस फिल्म का हाईलाइट था। एंड नो डाउट दीपिका और प्रियंका ने कोरियोग्राफी में एकदम आग ही लगा दी।
साल 2022 में आई gangubai काठियावाड़ी के रिलीज से पहले सब तरफ ऐसी चर्चा थी कि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर नहीं चलेगी, क्योंकि आलिया भट्ट का बेबी फेस gangubai के पावर पैक्ड रोल के लिए एकदम मिसफिट था। मेरा भी यही सोचना था, मगर फिल्म के ख़त्म होते होते मैं आलिया भट्ट का दीवाना बन गया। यही कमाल संजय लीला भंसाली का है, वो अपने एक्टर्स से अच्छा परफॉर्मेंस कैसे ना कैसे भी निकलवा लेते हैं। gangubai एक टाइमलेस क्लासिक है। This is one of the best film post Covid era. मेरी पर्सनल फेवरेट अगर आप म्यूज़िक डिपार्टमेंट का पूछोगे तो इस फिल्म के दो गाने मेरे सबसे पसंदीदा है। मेरे पसंदीदा गाने हैं मेरी जान, जिसे पूरी तरह से गा-, गाड़ी के अंदर शूट किया गया था, और जब सैया आए शाम को। I can go on and on about these two melodious songs. Number 4 पर मैंने पद्मावत को डाला है। हैंड्स डाउन ये फिल्म एस्थेटिकली और आर्टिस्टिकली ब्रिलियंट है। खिलजी का पैलेस कॉस्ट्यूम्स जो उसकी डार्क और इंटेंस और वायलेंट पर्सनालिटी को रिप्रेजेंट करता है, तो वहीं दूसरी तरफ राजा रतन सिंह का पैलेस कॉस्ट्यूम जो उसकी पॉजिटिव और लार्ज हार्टेडनेस को भी दर्शाता है। रणवीर सिंह एज अलाउद्दीन खिलजी ने पूरी तरह से स्क्रीन को डोमिनेट किया। शाहिद कपूर एज राजा रतन सिंह ने भी सभी को इम्प्रेस किया। मगर इस फिल्म में दीपिका पादुकोण एज queenpadmavati, उनसे तो नज़र ही नहीं हटती। उनकी इंटेंस आंखें, वो ऑरा, मतलब एकदम स्पीचलेस हो गया था मैं। She literally owned that role. And of course the classic SLB school of film making. Her frame आपको मेंटली उस दौर में आपको ट्रांसपोर्ट कर देता है। संजय लीला भंसाली ने रणवीर सिंह से बाजीराव मस्तानी और पद्मावत में दो ऑपोजिट रोल में एकदम बेहतरीन एक्टिंग करवाई और ये दोनों रोल्स के लिए रणवीर सिंह को सालों साल याद किया जाएगा। पद्मावत के सपोर्टिंग कास्ट ने भी अपनी मौजूदगी दर्ज की, वो चाहे अदिति राव हैदरी हो, जिम सर्भ हो, अनुप्रिया गोयनका हो या रज़ा मुराद हो, उन्होंने भी स्क्रीन पर अपनी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाया। नंबर 3 पर है हम दिल दे चुके सनम। इस फिल्म ने संजय लीला भंसाली को सही मायने में एक स्टार डायरेक्टर बना दिया। क्या गुजरात का भुज, क्या बुडापेस्ट, हर नज़ारा देखने लायक था, मतलब कमाल। मुझे अभी भी याद है फिल्म का गाना ढोली तारो ढोल बाजे हर नवरात्रि का फेवरेट बन गया था। यही कमाल था रामलीला का नगाड़ा संग ढोल बाजे या gangubai काठियावाड़ी का ढोलीडा।
संजय लीला भंसाली ने अपने करियर में कई सारे आइकॉनिक नवरात्रि सॉन्ग्स दिए हैं। खैर, लौट आते हैं हम दिल दे चुके सनम की तरफ़। इस फ़िल्म की सबसे बड़ी खूबी है कि इस फ़िल्म के तीनों कैरेक्टर्स अपनी अपनी वजह से महान है। नंदिनी, जिसका पति उसे अपने आशिक से मिलाने देता है, मगर क्योंकि वो भारतीय नारी है, इसीलिए अपने पति के पास वापस चली आती है। समीर, जो इतना खूबसूरत और टैलेंटेड है कि कोई भी लड़की उसकी दीवानी हो जाएगी, मगर वो खुद को रोक लेता है और अपनी एक्स नंदिनी को फिर से उसके पति के पास भेज देता है। वनराज, जिसे पता है कि उसकी पत्नी आज भी अपने एक्स बॉयफ्रेंड को नहीं भूली, वो उसे अपने आशिक के पास भेज देता है। यही वजह है कि 25 साल बाद भी हम दिल दे चुके सनम उतनी ही आइकॉनिक है जितनी कि 25 साल पहले थी, और ये फ़िल्म आज एक कल्ट क्लासिक बन चुकी है। नंबर दो पर है 2005 में रिलीज़ हुई ब्लैक। नाम तो ब्लैक है फ़िल्म का, मगर इस फ़िल्म ने अमिताभ बच्चन, रानी मुखर्जी और एसएलबी के करियर में खुशियों के रंग भर दिए। देवराज सहाय के रूप में अमिताभ बच्चन ने अपने परफॉर्मेंस का लोहा मनवाया। मतलब क्या कहें, आयशा कपूर जिसने छोटी मिशेल का किरदार निभाया, उसने भी खूब वाहवाही लूटी, और रानी मुखर्जी जिन्होंने इस फ़िल्म से अपना नाम बॉलीवुड के इतिहास में हमेशा हमेशा के लिए अमर कर दिया। भले ही बॉक्स ऑफ़िस पर ब्लैक कुछ खास नहीं चली, मगर इस फ़िल्म पर ढेर सारे अवार्ड्स की बारिश हुई। प्लस प्लस फ़िल्म का प्रोडक्शन डिज़ाइन जो काबिल तारीफ़ है। ये फ़िल्म संजय लीला भंसाली की टॉप क्लास डायरेक्शन का एक सबूत है। ब्लैक हमेशा से ही सिनेमा स्टूडेंट्स को इंस्पायर करती है, थी और रहेगी। नंबर वन पर है देवदास। जब ये अनाउंसमेंट हुआ कि संजय लीला भंसाली देवदास बनाएँगे, तो हर तरफ़ लोगों को यही लगा कि ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप हो जाएगी, मगर हुआ ठीक इसके उलट। इस फ़िल्म ने यंगर जनरेशन को देवदास पारो और चंद्रमुखी के लव ट्रायंगल से रूबरू करवाया। हमारे दादा दादी नाना नानी के ज़माने में दिलीप कुमार तो हमारे जनरेशन के लिए शाहरुख खान। इस फ़िल्म ने ऐश्वर्या राय बच्चन और माधुरी दीक्षित के करियर में चार चाँद लगाया, प्लस डोला रे डोला गाना। वैसे तो डोला रे डोला गाने में पारो और चंद्रमुखी ने अपने डांस से सभी को इम्प्रेस किया, मगर इस गाने की अगर कोई एक्चुअल स्टार्स है तो वो है कविता कृष्णमूर्ति और श्रेया घोषाल, जिनकी जुगलबंदी ने डोला रे डोला को एक कल्ट सॉन्ग बनाया।
संजय लीला भंसाली की फ़िल्म एक मास्टरपीस है, थी और हमेशा रहेगी मेरी नज़रों में। इसलिए मैंने देवदास को नंबर वन स्पॉट पे रखा है। तो ये थी मेरी लिस्ट संजय लीला भंसाली की टॉप टेन बेस्ट फ़िल्मों के ऊपर। I hope you like it. अगर आप मुझसे फेसबुक या इंस्टाग्राम पर कनेक्ट करना चाहते हैं तो ये रहा मेरा फेसबुक अकाउंट और ये रहा मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट प्लस मेरे चैनल का इंस्टाग्राम अकाउंट। तब तक अपना ख्याल रखिए, take care and be safe. जय श्री राम, जय श्री कृष्णा।